दुदिय विश्युद्ध के दिल दहला देने वाले किस से आज भी लोगों की जबान पर हैं 1949 से 1945 तक चले इस युद्ध में सत्ता देशों ने हिस्सा लिया और करोडों लोगों का नरसंगार हुआ भारत के सैनिक भी इस युद्ध का हिस्सा बने और लाखो वीरगति को प्राप्थ हुए मुरादाबाद में मौजूद बमवर्शक विमान हरीकेन आज भी उस युद्ध की शौरगाताएं बया करता नजर आता है अंग्रेजों की वाई उसेना का या विमान मुरादाबाद इस्तिफ पुलिस अकादमी परिसर में मौजूद है तक्निकी खराबी के चलते इस बमवर्शक विमान को मुरादाबाद में उतारा गया था जिसके बाद या कभी वापस नहीं जा सका इंग्लेंड के अधिकारियों ने कई बार इसे हासिल कर अपने म्यूजियम का हिस्सा बराने की कोशिश की लेकिन उन्हें सफलता नहीं में और या फाइटर प्लेन हिंदुस्तान का हीर होकर रह गया बेटेन का आरेफ वाई उसेना का बमवर्शक विवान है जो दुतिय विश्युद में इसका युद के दोरान इसने भाग लिया था और ये यहां कुछ तकनीकी खराबी के कारण बंगला गाओं है उसका एक ग्राउंड है लग खेत है वो वहां ये उतारा गया था डॉक्टर भीम राओंबेडिकर पुलिस अकादमी के परिसर में खड़ा या फाइटर प्लेन इंगलैंड की वाई उसेना आरेफ का हॉकर हरीकेन 2B है दुतिय विश्युद में इस विमान ने इंगलैंड को युद में कई निर्णायक नतीजे दिये थे 550 किलो मीटर की रफतार से उड़ने वाले इस फाइटर प्लेन में मशीन गन लगी हुई थी और यह अपने साथ 227 किलो ग्राम भारी बम को ले जाने में सक्षम था लगातार 1500, 85 किलो मीटर तक उलान भरने की छमता के चलते यह उस वक्त बड़ा ही घातक विमान माना जाता था दुतिय विश्युद के दवरान इस विमान को भार्ती वाई सेना में भी सेवा का मौका मिला था तक्निकी खराबी के चलते इस विमान को दुती विश्विद के बाद मुरादाबाद के बंगला गाउ इस्तित एक मैदान में उतारा गया था जिसके बाद PSC ने इसे अपने कबजे में ले लिया 1947 में अंग्रेजों के वापस लोटने के बाद अंग्रेज अधिकारी इस विमान को वापस लंदन ले जाना चाहते थी और इसके लिए कई दौर की वारता भी हुई इंग्लेंड की वायू सेना इसे अपने संख्राला में रखना चाहती थी उन्होंने इस विमान को पाने की हर संभव कोशिश की लेकिन या विमान वापस नहीं जा सका और आखेकार अंग्रेज अधिकारी विमान को भारत में ही रखने पर राजी हुई इंग्लेंड से आये यहाँ एरफोर्स की लोग और प्रतिनीदी मंडल आया हो उसकी मांग करते हैं कि हम चकी लोग्म में रखेंगे लेकिन यहां भारत की सरकार ने इसको मना कर दिया अदर्धे सरकार में अब इसकी पूरी देख रेक में यह तके सामने रखा गया है